एक रोगी रात में नहीं सोएगा, एक भोगी रात में नहीं सोएगा, और एक योगी भी रात में नहीं सोएगा, क्यूंकि उसके लिए भी रात बहुत सहायक होती है, रोशनी आपको हर चीज अलग-अलग करके दिखाती है, मान लीजे लाइट चली गई रात में कुछ ऐसा है कि सीमाएं थोड़ी धुंदली हो जाती है तो योग के लिए, सेक्शुालिटी के लिए, दोस्ती, नस्दीकिया, पढ़ाई, फोकस इन सभी चीजों के लिए रात जादा सहायक लगती है मेरा अपसे सवाल ये है कि, ऐसा नहीं है कि मैंने अपने सोने और जाकने का समय बदल लिया है और मैं दिन में सोती हूँ बाद पस ये है कि मैं ना सिर्फ बढ़ाई, बल्कि बाकी चीजे भी रात में ज़्यादा कुशलता से कर पाती हूँ मैं रात में बहुत स्पूर्थी महसूस करती हूँ इसकी वज़य क्या है धन्यवाद शायद आप गलत देश में हो तीन तरह के लोग होते हैं जो रात में नहीं सोते एक रोगी रात में नहीं सोता रोगी का मतलब है बीमार इंसान क्योंकि वो सो नहीं पाता एक भोगी रात में नहीं सोता एक सुख खोजने वाला रात में नहीं सोता क्योंकि उसके कामों के लिए रात मददगार होती है एक योगी भी रात में नहीं सोता क्योंकि उसके लिए भी रात बहुत सहयक होती है आप इन में से क्या हैं आप तैय कर सकती हैं, मैं कुछ नहीं कहूंगा रात में क्या खास होता है देखिए रोश्णी हमारे लिए रोश्णी इसलिए कीमती है क्योंकि हमारी आँखें एक खास तरह से बनी हुई है रोशनी आपको हर चीज अलग-अलग करके दिखाती है देखे अभी क्योंकि यहां रोशनी है मैं इस इंसान को, इस इंसान को, इस इंसान को, इस इंसान को देख सकता हूँ मान लीजे लाइट चली गई और अंधिरा हो गया मैं बस लोगों के जुंड को देख पाऊँगा मैं इस इंसान को, इस इंसान को, इस इंसान को नहीं देख पाऊँगा तो रात में कुछ ऐसा है कि रात में सीमाएं थोड़ी धुंदली हो जाती है तो योग के लिए, सुक्षालिटी के लिए, दोस्ती के लिए, नजदी किया, पढ़ाई, फोकस, इन सभी चीजों के लिए रात जादा सहायक लगती है क्योंकि रात में आपके और दूसरे के बीच का अंतर कम हो जाता है सिर्फ इसलिए, क्योंकि हमारी आँखें इस तरह से काम करती है जहां रोश्नी ना हो, वहां हमारे अनुभव में हर चीज मिलकर एक हो जाती है तो एक योगी, एक भोगी और एक रोगी, ये तीनों रात का इस्तिमाल करते हैं आप भी इसका इस्तिमाल कर सकती हैं इसमें कोई समस्या नहीं है, जब तक कि आप क्लास में सोती नहों अगर आप क्लास में नहीं सोती, तो ये चलेगा, इसमें कुछ गलत नहीं है लेकिन आप इसे आजमा कर देखिए, क्या मैं कुछ साजा कर सकता हूँ? मैं कुछ ऐसा था जब मैं सोता था मेरा स्कूल आम तोर पर सुबह साढ़े आट का होता था 6.45 से मेरी माँ और मेरी बहने मुझे जगाना शुरू कर देती थी बहुत सी चीज़ें करनी परती थी वे मुझे बिस्तर पर उठा कर बैठा देती थी वे आकर मेरी बाह मरोणती थी ये करती थी, वो करती थी मेरी माँ ये नर्मी से करती थी मेरी बहने सकती से करती थी फिर वे मुझे खींचती थी और मेरी माँ टूथब्रश में टूथपेस लाकर मुझे दे देती थी मैं उसे मूँ में लाकर सो जाता था मैं मेरे कपड़े लाकर देती थी और कहती थी नहाने जाओ टाइम हो गया है मैं बातरूम के अंदर जाता और सो जाता अगर कोई मुझे ना उठाए तो मैं दिन में एक दो बजे तक एक पत्थर की तरह सोता था जाक कर करवटे नहीं बदलता था बस मुर्दे की तरह लेकिन मैंने बारा साल की उम्र में योग करना शुरू किया शायद आठ या नौ महिनों के बाद उसके बाद चाहे जिस भी जगा पर होने पर चाहे कहीं भी होने पर चाहे जो टाइम जोन हो, रोज मैं अलग टाइम जोन में होता हूं लेकिन मैं सुबह 3.35, 3.40 पर जाग जाता हूं क्योंकि उस वक्त प्रकृती में कुछ बदलाव होते हैं मेरा शरीर बस जाग जाता है अगर मैं चाहूं, मैं उटकर जो करना चाहूं कर सकता हूं अगर मैं न चाहूं, तो मैं थोड़ा और सो सकता हूं लेकिन शरीर हमेशा जाग जाता है तो आपको सिस्टम में थोड़ी समवेदन शीलता लानी होती है देखिए आप इस धर्ती के अंश हैं हाँ या ना कोई इंसान अपने बारे में कुछ भी बकवास सोचे लेकिन हम सब इस धर्ती से पॉप अप हुए हैं आपने कंप्यूटर स्क्रीन पर पॉप अप देखें पॉप अप हाँ आप बस पॉप अप हैं आप गायब हो जाएंगे आपको विश्वास नहीं होता कि आप चले जाएंगे हाँ मैं? मैं चला जाओंगा? हाँ वे सारे चतुर लोग अंगिनत लोग जो इस धर्ती पर आप से और मुझसे पहले घुमते थे वे अब कहा हैं? नामों निशान नहीं है सब मिट्टी हो गए क्या ऐसा नहीं है? क्या वे पॉपप नहीं थे? क्या आप पॉपप नहीं है? पुप पुप आपको लग सकता है कि आपका जीवन शानदार है वगेरा वगेरा जहां तक धर्ती का सवाल है वो बस अपनी मिट्टी को रिसाइकल कर रही है आपको उचालती है और फिर वापस खीच लेती है उचालती है और फिर खीच लेती है तो इस जरा से पॉप अप में एहम चीज और सबसे एहम चीज ये है कि आप अपने भीतर समवेदन शीलता लाएं ऐसी समवेदन शीलता कि जीवन का हर आयाम आपके अनुभव में आ जाए इससे पहले कि आप मर जाएं क्या ये महतुपूर नहीं है कि आप इस जीवन को हर संभव स्तर पर अनुभव करें है ना? हाँ या ना? अनुभव का मतलब है लोग सोचते हैं हमें हर दिन पार्टी करना है नहीं नहीं एक ही चीज़ आप कितनी बार करेंगे इनसान के जीवन में खोजने के लिए बहुत कुछ है आपको समवेदनशील होना होगा समवेदनशील से मेरा मतलब है क्योंकि इस शब्द का एक गलत तरीके से इस्तेमाल किया जाता है इस माइने में जब लोग कहते हैं अरे वो समवेदनशील है तो मतलब होता है वो जरा सी बात का बुरा मान जाएगी है ना आपके जीवन का समवेदनशील होना और आपके एहम का समवेदनशील होना दो अलग चीज़े हैं जीवन के समवेदनशील होने का मतलब है कि अगर आप इस हॉल में आते हैं, तो आप यहां मौजूद हर चीज का अनुभव करते हैं, आप से कुछ नहीं चुकता, अगर आप बाहर जाते हैं, तो आप किसी चीज से नहीं चुकते, जीवन के हर आयाम को आपके अनुभव में चाहिए एक बार ऐसा हुआ, शंकरन पिल्लई ने काम करवाने के लिए गधा खरीदा, जिस आदमी ने गधा बेचा, उसने कहा, देखो ये बहुत समवेधन शील गधा है, आप उसे पीट नहीं सकते, आप बुरे शब्द नहीं बोल सकते, आप गधे को गाली नहीं दे सकते, शंकरन पिल्ले ने कहा, ये तो बहुत अच्छी बात है, हर दिन इन गधों को पीटते पीटते और गालियां देते देते ठक गया हूँ, इन गधों से काम कराने के लिए मुझे हर रोज घटिया शब्द बोलने पड़ते हैं, मुझे समवेधन शील गधा अच्छा लगा, और उसने गधे की समवेधन शीलता के लिए थोड़े जादा पैसे भी चुकाए और उसे घर ले आया, उसने गधे को बाड़े में रखा, कल सुबह उसे घर पर जाना था, वो वहाँ गया और गधे से बोला, चलिए हमें चलना चाहिए, कोई असर नहीं, उसने फिर खा, लिए, कुछ नहीं हुआ, उसने घुटनों के बल बैटकर प्रार्थना की, कुछ नहीं हुआ, आपको उसे गाली नहीं देनी है, आपको उसे पीटना नहीं है, उसे कुछ समझ में नहीं आया, तो वो उस आदमी के पास वापस गया, जिसने गधा बेचा था, देखो मैंने गधे से विंती की, गिड़ गिड़ाया, प्रार्थना की, उस पर कोई असर नहीं हो रहा है, मुझे क्या करना चाहिए। उस आदमी ने कहा, ऐसा है, चलो मैं देखता हूँ, और वो आया, उसने एक ऐसा मोटा डंडा उठाया, सिर पर जोर से मारा, फिर उसने डंडा फेक दिया, और कहा चलो, गधा पीछे चल दिया, शंकरन पिल्ले याग बबुला हो गया, और यह बेवकूफ तुमने कहा कि यह स दियान खीजना होगा, तो समवेधन शीलता विक्सित करने का मतलब है, कि अगर आप अपनी आखें बंद करें, तो आप जान जाएं कि चान्द अभी के सावस्था में है, क्योंकि यह सब आपके शरीर में हो रहा है, हर दिनी आपके सिस्टम में जाहिर हो रहा है, क्या आपने ध्यान दिया है कि अगर पूनिमा या अमावस्या हो तो पूरा समुदर उचलता है, जवार भाटा आता है, आप कभी समुदर तरट पर गए हैं, या नहीं जाते, आप जाते हैं, लहरें उठती हैं, पूरा समुदर उपर उठने की कोशिश कर रहा है, आपके शरीर का 72 फीसिदी पानी है, आपको लगता है कि कुछ नहीं उठता, ये उठता है, सूरा जो चंदरमा की हर स्थिती और कई चीजें जो धर्ती के साथ हो रही हैं, वो आपके साथ भी हो रही है, आपके जीवन को समवेदनशील बनना चाहिए, तब ही आप जानेंगे कि आ आपका GPS ओन हो गया है, तब कोई समस्या नहीं होगी, आप कभी खोएंगे नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन क्या कहता है, आप कैसे हालात में पहुँच गया है, आप कभी भटकेंगे नहीं, क्योंकि आपका जीवन समवेदनशील है, इस जीवन की बस यही ज कि कि आपकेंगे तंब कि द aquele उता है, आपका जी जीवन सम में एका जए आब जड़ कि एमने समस्वेदने को ले और की का सम सफभी खोग tarव झालात में आपका जए ऑड़केंगे अले आपका य